अब इस लेक्चर के अंदर आपको ये बताया जाएगा कि लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन वेक्टर पे कैसे लगती है और हमने कौन सी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन करनी है। मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, ये जो वेक्टर हमारे पास है ना, इसको मैं 45 डिग्री ऑन टू लेफ्ट यानी कि नेगेटिव 45 डिग्री वे रोटेट करूँगा, यानी कि इसको मैं यहाँ पे रोटेट करके इस साइड पे लेके आना चाहूँगा, ठीक है। So how can we do that, how can we apply that, uh, transformation? वो बहुत सिंपल है। मैं यहाँ पे कोड को पहले लिख देता हूँ and then we will see it together. Linear transformation, linear transformation, ये ट्रांसफॉर्मेशन लीनियर कौन सी होती है आपको भी पता है जब हम मैट्रिसेस अप्लाई करते हैं। अब देखिएगा, तो हमने क्या किया है, डिफाइन द रोटेशन मैट्रिक्स। हमने रोटेशन मैट्रिक्स को यहाँ पे पहले डिफाइन करना है। रोटेशन मैट्रिक्स क्या है, हमने थीटा यानी कि अपना एंगल बताना है, ठीक है, और हमारे पास रोटेशन किस साइड पे करनी है उसके लिए स्पेसिफिक वैल्यूज होती हैं। अगर हमने 45 डिग्री पे रोटेट करना है तो हम सबसे पहले उसका कॉज लेंगे, पहली वैल्यू, दूसरा उसका साइन थीटा होगा, फिर नेगेटिव साइन थीटा होगा, फिर ने-, अ, कॉज, कॉस थीटा होगा हमारे पास। कॉज और साइन जो हैं ये बेसिकली ट्रिग्नोमेट्री के अंदर यूज होते हैं। मैं सिंपली इन वैल्यूज़ को वहाँ पे पुट करता हूँ। अब ये किस तरीके से हमें हेल्प करते हैं, I will show you first and then we will move forward कि हमारे पास ये इक्वेशंस जो हैं किस तरीके से यूटिलाइज होंगी। I will try to write down in LaTeX and then we will see कि इजी बिजी क्या सीन है आपके पास। सो बेसिकली जब आप कोई चीज़ रोटेट करना चाहते हैं, so you do something like, it didn't work, yes, तो ये आपके पास कुछ इस तरीके से एक इक्वेशन आती है। ये इक्वेशन जो है ये बेसिकली आपकी नेगेटिव 45 डिग्री जो आपकी रोटेशन होगी उसको शो करेगी, ठीक है। और ये जो हमने मैट्रिक्स बनाया है ये उसी को मद्देनजर रखते बनाया हुआ है। डिग्री हमने 45 डिग्री पे करना है, ठीक है, तो हम 45 डिग्री टू रेडियंस जो है इनको परफॉर्म करेंगे। सो ट्रिग्नोमेट्री के अंदर मैं नहीं जा रहा, मैं सिंपली आपको जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो बता रहा हूँ। And then what we can do, हम वी को ट्रांसफॉर्म करते हैं। वी हमारे पास जो भी है, मेरे पास थ्री बाई थ्री का था वी, तो उसको हम क्या करेंगे, N P dot rotation matrix versus V, यानी कि हम क्या करने वाले हैं, जब हम किसी एक वेक्टर के ऊपर कोई ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करते हैं, वी एक्चुअली क्या करते हैं हम, हाँ जी किसी को याद है उनकी कौन सी प्रोडक्ट ली जाती है? हम मिसाल के तौर पे मेरे पास एक वेक्टर है, ये मेरे पास वेक्टर है थ्री और थ्री का, ठीक है। इस पे मैं एक मैट्रिक्स की ट्रांसफॉर्मेशन लगाना चाहता हूँ which is something like this. तो हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। कौन सी प्रोडक्ट हम लेते हैं? डॉट प्रोडक्ट। अगर आप देखें तो तीन को वन ज़ीरो के साथ कर देना है और अगले तीन को माइनस वन वन के साथ कर देना है। और इसको करने के बजाय मुझे ये इतना कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिंपली क्या करना हूँ, यहाँ पे अगर आप देखें, मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ रोटेशन मैट्रिक्स को वी के साथ मल्टीप्लाई कर देता हूँ और एन पी डॉट जो है इस फंक्शन को यूज़ करके हम डॉट प्रोडक्ट ले रहे हैं, ठीक है। सो ये बेसिकली दो एरेज की डॉट प्रोडक्ट है और हमारे पास जो पहली एरे है वो वन डायमेंशनल है, दूसरी सेकंड डायमेंशनल है। So we can take this dot product, ठीक है। और ये जो लास्ट वाला चंक है ये इसको प्रोड्यूस करने के लिए, यानी कि प्लॉट को प्रोड्यूस करने के लिए है। लेकिन मैं यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा कि ट्रांसफॉर्म्ड कैसा दिखता है और हमारे पास जो रोटेशन मैट्रिक्स है वो कैसा नज़र आता है। तो मैं इसके पीछे भी प्रिंट लिखता हूँ, प्रिंट, ताकि मेरे पास ये दोनों चीज़ें जो हैं वो चलें। ये जी हमारे पास जो रोटेशन मैट्रिक्स है वो एट द एंड ये बनता है। सो जो लोग ये परेशान हैं कि रोटेशन मैट्रिक्स हम कैसे बनाते हैं और क्या होता है, फॉर्मूला ये है, वैल्यूज़ उसकी ये है, ठीक है। ये रोटेशन मैट्रिक्स है, ये हमारे पास क्या चीज़ है, dot product of rotation matrix to what, आपको समझ आ गई होगी किसके साथ, वेक्टर के साथ। अब हम यहाँ पे वी को भी प्रिंट करके देखते हैं कि वी हमारा क्या था, ठीक है। सो मैं यहाँ पे करता हूँ प्रिंट वी, लेट्स सी। तो ये था जी हमारा थ्री बाय थ्री। तो जब हमने ये वाली एक रोटेशन अप्लाई की है तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है वो हमारे पास ये वाला आंसर आ रहा है। अब इस वेक्टर को अगर आप प्लॉट कर लें तो वही आपकी बेसिकली ट्रांसफॉर्म्ड पोजीशन होगी to see the vector in real time. So मैं यहाँ पे दोनों को दिखाता हूँ आपको, एंड हियर यू गो। ये आपका ओरिजिनल वेक्टर है, ठीक है, और ये ट्रांसफॉर्म्ड है। और आप चेक करें कि जब ये इस तरीके से गुलाई के अंदर अगर आप पुरकार रख के या जो आपके पास डिफरेंट किस्म के ट्रिग्नोमेट्रिक इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं अगर वो रख के यहाँ पे 45 डिग्री लेफ्ट साइड पे इसको मूव करेंगे ना, तो फिर आपको पता चलेगा कि किस तरीके से ये मूव हो रहा है। And it could be more than 45 degree as well, it's up to you कि आपने कितना करना है। मैं यहाँ पे अगर इसको 50 कर दूँ, so I can do that that one as well. Transformation उसकी यहाँ पे चेंज हो जाएगी। और आप देख रहे हैं कि कोई भी ट्रांसफॉर्मेशन हम कर रहे हैं यहाँ पे, अगर हम एंगल की बेस पे कर रहे हैं तो नीचे मैट्रिक्स की वैल्यू चेंज हो रही है, और जैसे मैट्रिक्स की वैल्यू चेंज हो रही है ये भी चेंज हो रही है हमारे पास। सो एट द एंड हमारे पास कुछ इस तरीके से ये वेक्टर और भी डिफरेंट साइड पे चला जाएगा, ठीक है। So this is how you can apply a transformation on something. और अगर आप चाहते हैं कि आपने इसको प्लॉट को और भी अच्छे तरीके से प्लॉट करना है, then you can do the same thing like this.
लें जनाब, ये आपका ओरिजिनल था वेक्टर, ये वाला जो है हमारे पास ये दूसरा आ गया। So this is how you can actually plot the thing. मैं इस तरीके से करना चाह रहा था, वो डिफरेंट हो गया। तो ये हमारा टू डी कोऑर्डिनेट प्लेन है, ठीक है। So two dimensional vector transformation हमने की है कि रेड वेक्टर से हम ब्लू वाले में आ गए, ठीक है। सो ये एक सिंपल किस्म की लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन है जिसको हम रोटेशन वाली लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन बोलते हैं। लेकिन मैं चाहता हूं कि यार लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन हमारी कहाँ पे होगी, किस तरीके से होगी लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, और मैं चाहता हूं कि मैं यार इसी के ऊपर एक और ट्रांसफॉर्मेशन लगा के देखूं जो हमारे पास और भी अच्छे तरीके से वैल्यूज़ शो करे, और मैं साथ में ये भी देखना चाहता हूं कि असल में ट्रांसफॉर्म होता क्या है चीज़ों का। सो, मैं अगले लेक्चर में आपको बताने वाला हूं कि हमारे पास शीयर ट्रांसफॉर्मेशन कैसे लगती है।